से पहले मैं रुक करूँगा हमारी समवारता पलवी का जो दिली से हमारे साथ बने हुए हैं पलवी जब देश में संपून लॉक्डाउन लगाए गया था तो देश में सिर्फ 500 के करीब मामले थे आज एक रिकॉर्ड बन गया है भारत में एक दिन में एक लाग से जादा माम पले सामने आए हैं राज्या सरकारे कदम उठा रही हैं लेकिन केंद्र सरकार कब जागेगी बिल्कुल रवी देखिए जस तरीके से ये पैंडेमिक शुरू हुआ था और अभी तक के हालात है कि उसमें ये तरीके से कोरोना बिल्कुल आकरामक तरीके से है और ऐसा आकरमक है कि कई लोगों की लगातार हम देख रहे हैं कि मौत हो रही है बेशक अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग तरीके से इसे कर्टेन करने की कुशिश की जा रही है लेकिन लगातार आकरा बढ़ आ आ है अगर दिल्ली की बात की जाए तो दिल्ली में दे यावा इस्तिती चिंता की स्थिती जो क्याविनेट सेक्रेटरी की मीटिंग हुए थी अलग-अलग जो राज्य के सचिव हैं उनके साथ और कल जिस तरीके से प्लादर्दान मंत्री ने भी मीटिंग ली है उसके बाद से सहब तोर पर ये संकेट जरूर मिल रहे हैं कि राजिये को ये दिचा निर्देश दे दी गई है कि आपको लगता है कि आपके राजिय में केस जो है कंट्रोल में नहीं आ पा रहा है तो आप लॉक डाउन लगा सकते हैं और जादा से जादा टेस्ट करिए और जादा से जादा वैक्सिनेट करने की कोशिश करिए ताकि ये जो लगातार बढ़ते हुआ केसिस कोरोना के हैं उसमें कहीं न कहीं ब्रेक लग सकें दिल्ली की बात की जाए तो दिल्ली में मुक्यमंतरी अरविंद केजडिवाल ने केंद्र सरकार से अपील की थी कि जो एक सीमा में बाधा गया है एक एज में बाधा गया है कि वैक्सिन उनी को मिलेगी उसको हटा दिया जाए और अब सभी लोगों के लिए उपन कर दिया जाए वैक्सिन ताकि सभी लोगों को वैक्सिन जब मिलना शुरू हो जाएगा तो कहीं न कहीं कोरोना से बचा होगा लेकि जिस तरीके से लगातार कोरोना के केस बढ़ रहे हैं उसमें दिली सरकार को भी अब अलग अलग जगों पर निगरानी तेज करनी होगी टेस्टिंग तेज करनी होगी वैक्सिनेशन तेज करना होगा इस अब सिन्था आपको यहां यह बताना चाहूँगी कि इस पार जो जानकार कह रहे हैं कि जो पोरोना का हम वेव देख रहे हैं उसमें बच्शी और यंग्स्टर्स जो है वो जादा चपेट में आ रहे हैं तो ये भी बहुत चिंता का विशे है कि बच्छी और यांस्टा सब्सक्राइब चापे प्यार है ये काफी दराने वाली नया स्टेंज जो है वो और भी ज़्यादा खतरनाक सामने आ रहा है